नमस्कार, आप देख रहे हैं StreetBuzz News और मैं हूँ प्रतिमा शाह। राजधानी पटना में एक और दो दिसंबर को बिहार कॉनक्लेव का आयोजन किया जाएगा, जिसमें देश ही नहीं विदेश के लोग भी शिरकत करेंगे। इस बात की जानकारी देते हुए ruban_hospital के एमडी डॉक्टर सत्यजीत कुमार सिंह ने बताया कि बिहार के अंदर जो एंटरप्रेन्योर है वो क्या कर रहे हैं वो दिखाएँगे, यही नहीं उनकी क्या योजना है इसके बारे में भी बताएँगे। उन्होंने कहा कि बिहार में chamber of commerce, Bihar industry association को एक मंच पर लाने की कोशिश जारी है और पांचवा कॉन्क्लेव किया जा रहा है।
ये बिहार कॉन्क्लेव हम लोग पिछले चार बार कर चुके हैं। बीच में कोविड के कारण इंटरप्ट हो गया, हम लोग फिर फिफ्थ कर रहे हैं। बेसिकली इसमें जो बिहार के बिहारी लोग हैं, लोकल बिहार के अंदर में जो अच्छा एंटरप्रेन्योरशिप कर रहे हैं, इंडिया में डिफरेंट लोकेशंस में एक्सपर्ट्स हैं और बिहार के प्रति अच्छा भाव रखते हैं और इसमें डेवलपमेंट करना चाहते हैं। प्लस विदेश में जितने हैं, अमेरिका में हैं, यूरोप में हैं, मिडिल ईस्ट में हैं, ऑस्ट्रेलिया में, वो भी बिहार के बारे में सोचते रहते हैं और वो इनपुट देना चाहते हैं, समझना चाहते हैं बिहार में क्या ज़रूरत है जो वो लोग कर सकें। तो इसी को एक गैदरिंग एक प्लेटफॉर्म पर लाने का है। जैसे बिहार में तीन संस्था है, मतलब बिजनेस इंटरप्रेन्योर इंडस्ट्रियलिस्ट का, Bihar association of industries, confederation of Indian industries Bihar branch और बिहार चैम्बर ऑफ कॉमर्स। ये इस तरह तीनों संस्था को एक प्लेटफॉर्म पर हम लोग बिहार कॉन्क्लेव में ला रहे हैं और इसमें हर सेक्टर में इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर, हेल्थ, इवन हम लोग ये कल्चर एंड हेरिटेज पर भी कर रहे हैं, टूरिज्म पर कर रहे हैं, जो टूरिज्म में बहुत बड़ा पोटेंशियल है बिहार में, रिलीजियस ये में आईटी, सब के वर्टिकल में उनके एक्सपर्ट्स होंगे, अपना अपना बात कहेंगे बिहार में क्या कर सकते हैं, क्या उनकी इच्छा है, और बिहार में जो कर रहे हैं वो दिखलाएँगे कि बिहार में हम लोग ये कर रहे हैं। बहुत से लोग आईआईटी और आईआईएम्स और अच्छे अच्छे कॉर्पोरेट जॉब छोड़ करके बिहार के एरिया डिस्ट्रिक्ट्स में और गांव में अच्छा एंटरप्रेन्योरशिप करें एग्रीकल्चर में, वो दिखलाएँगे, जिससे हमको आपको कॉन्फिडेंस होगा कि बिहार में ये हो रहा है और हो सकता है, और इससे मनोबल बढ़ेगा। इसमें बिहारी जहाँ भी हैं वो भी चाहेंगे कि हाँ पोटेंशियल है, हम आके जब ये सक्सीड करें तो हम भी आ सकते हैं। तो पूरा कॉन्क्लेव का यही है ना उद्देश्य है कि बिहार के लोग जहाँ भी हैं, बिहार के सिंपथाइजर, इसके शुभचिंतक जो हैं वो आएँ, अपनी बात बोलें, बिहार के बारे में जानें कि क्या करना कर सकते हैं, क्या पोटेंशियल है। और सबसे बड़ी बात है कि एफर्ट जो है बिहार कॉन्क्लेव का कि हम बिहार के सेल्फ रिस्पेक्ट को, बिहार के सब नेशनैलिटी को हम बढ़ाएं और जो रॉन्ग परसेप्शन है बिहार का, उस परसेप्शन को हम लोग चेंज, चेंज करें, जिसमें सिर्फ विचार चेंज करने का है। फैक्ट है कि क्राइम से लेकर के, करप्शन से लेकर के, डर्ट से लेके जो बिहार में है वो छोटा बड़ा करके इंडिया के हर जगह में है। तो हम बिहार अच्छा है ये हम दिखलाएं, बिहार में पोटेंशियल है ये दिखलाएं और लोगों को हम लोग आमंत्रित करें कि आप बिहार में आके काम करें और सरकार से हम लोग इंटरेक्ट करें, क्योंकि बिना सरकार के मदद का, बिना सरकार के फैसिलिटेशन का डेवलपमेंट नहीं हो सकता है। तो उनके भी प्रतिनिधि आएंगे, उनके भी मिनिस्टर आएंगे और इस कॉन्फ्रेंस के बाद जो डॉक्यूमेंट होगा वो हम लोग सरकार को देंगे कि बिहार में ये हो सकता है और बिहार में ऐसे ऐसे लोग हैं जो आके कुछ करना चाहते हैं। कॉन्क्लेव का यही मकसद है। इसमें हम लोग आप लोगों के सहयोग से सक्सीड करेंगे और इस कॉन्क्लेव का जो एम्स है, जो इसका बात होगा, वो जनता के बीच में, बिहारियों के बीच में, ऑल ओवर इंडिया आप लोग पहुंचाएंगे तो बिहार का मनोबल बढ़ेगा। धन्यवाद।
देश दुनिया की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए StreetBuzz News. धन्यवाद।